हम लोग वो बोनस की मांग कर रहे थे।
उसके बाद ये बात कह दी गई।
हाँ ये बात है।
कितने साल से बोनस नहीं मिला?
बोनस बराबर नहीं मिला।
बाहर इसलिए कर दिया ये पुराने पुराने वर्कर थे जो जो उन्होंने मांग की थी दिल्ली से फिर मांग हो गई कि हम बोनस के लिए मतलब कहाँ यहाँ मांगा होगा इनसे साइन कराया कि तुम्हें बोनस दिया जाएगा बीस तारीख को और जितने आदमी बाहर हैं वो लिए जाएंगे काम करने के लिए।
हाँ। हाँ। तो आप भी हाँ। हम्म।
वो साइन कर दिया, अब वो आदमी ले नहीं रहे।
नमस्कार, आप देख रहे हैं ऑनलाइन न्यूज इंडिया और मैं हूं आपके साथ मुनमुन रहमान। दोस्तों, अगर आप भी दिवाली पर बोनस चाहते हैं या बोनस मांग रहे हैं तो आपको ये खबर जरूर देखनी चाहिए। कानपुर से एक ऐसा मामला सामने आ रहा है जहां पर फैक्ट्री में काम करने वाले कुछ मजदूरों ने अपने मालिक से बोनस मांग लिया तो उनको नौकरी से ही बाहर निकाल दिया गया। दोस्तों, दिवाली जो है वो हिंदुओं का सबसे बड़ा त्योहार है और इस दौरान कई बड़ी-बड़ी कंपनियां जो हैं अपने वर्कर्स को, अपने एम्प्लॉयज को तोहफे देती हैं, गिफ्ट देती हैं और बोनस देती हैं। और इसी की तर्ज पर फैक्ट्री में काम करने वाले मजदूरों ने अपना बोनस जो है मालिक से मांग लिया, लेकिन मालिक ने 150 से 200 मजदूरों को काम से ही बाहर निकाल दिया, नौकरी से ही बाहर निकाल दिया। और ऐसे कई मजदूर हैं जो 9 साल से, 10 साल से, 11 साल से, 5 साल से फैक्ट्री में जो है काम कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी उनका कहना है कि किस तरीके से जो है हमें बोनस, हमने बोनस मांगा तो हमें फैक्ट्री से ही बाहर निकाल दिया, नौकरी से ही हाथ धोना पड़ गया। मैं खबर आपको दिखाऊंगी, यूपी तक की ये खबर है। सबसे पहले यूपी, यूपी तक का ट्वीट देखिए, उसके बाद मैं आपको उन लोगों की, अ, उन लोगों की आप बीती भी सुनाऊंगी कि किस तरीके से जो है वो बता रहे हैं कि हम 5 साल से, 9 साल से काम कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद जो है हमें सिर्फ बोनस मांगने पर फैक्ट्री से बाहर निकाल दिया गया। यूपी तक का ट्वीट आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। लिखा है, यूपी के कानपुर देहात में दिवाली बोनस मांगने को लेकर 150 मजदूरों को फैक्ट्री मालिक ने नौकरी से निकाल दिया है। वहीं सवाल पूछने पर मालिक काम ना होने का दलील दे, काम ना होने की दलील दे रहा है। फैक्ट्री मजदूरों की वीडियो जो है यूपी तक ने शेयर की है। यूपी तक की पूरी टीम जो है वहां पर पहुंची और उसके बाद मजदूरों से वहां पर बात करी। अब आप सुनिए कि किस तरीके से जो है एक मजदूर अपनी आप बीती बता रहा है और कह रहा है कि मैं 5 साल से काम कर रहा हूं, लेकिन जब हमने बोनस मांगा तो हमें फैक्ट्री के बाहर का रास्ता दिखा दिया और हमारे साथ 150 से 200 मजदूर ऐसे हैं जिन्हें नौकरी से निकाल दिया गया है। सुनिए किस किस तरीके से मजदूर जो है अपनी आप बीती सुना रहा है, सुनिए।
फैक्ट्री में पाँच वर्ष हो गए मेरे को।
जी।
इस फैक्ट्री में बोनस देने का वादा डिप्टी कमिश्नर के सामने इन फैक्ट्री के Alok Jhanjhariya mister R N Tiwari ने किया था। साइन करने के बाद दो मांगे की थी कि आप किसी को निकाला नहीं जाएगा, सबको अंदर लिया जाएगा और बोनस दिया जाएगा बीस तारीख तक। लेकिन हम लोगों के साथ धोखाधड़ी ये हुई कि केवल पंद्रह लड़के हमारे लिए गए ये तोड़ फोड़ करवाने के लिए, और हम लोग को बाहर खड़ा कर दिया, किसी को नहीं लिया गया।
कितने लोग होंगे आप लोग?
आप कम से कम डेढ़ सौ वर्कर हमारे साथ में है।
क्या कहा था कल इन्होंने?
कल इन्होंने अपने साइन भी किए थे आ, उसके उनके साथ सामने और आज ये नकार रहे हैं। आज ये कह रहे हैं कि हम नहीं ले पाएँगे तो हमारा प्रोडक्शन डाउन हो गया है। इस प्रकार कह के वर्करों को बाहर कर दिया है।
कितने साल से आप लेबर लोग काम कर रहे हैं?
यहाँ दस वर्ष, ग्यारह वर्ष, पाँच वर्ष, चार वर्ष इस प्रकार से।
तो कैसे श्रमिक रजिस्ट्रेशन है क्या है?
ये प्राइवेट जो है इन्होंने क्या, पहले हम लोग कंपनी की तरफ़ से कोई हमारा फंड नहीं करता था। ये जनवरी से इन्होंने क्या किया कि हमको धोखे से एक ठेकेदारी में डाल दिया। वो भी किसी वर्कर को मालूम न चल पाया। चार पाँच महीने बाद ये पता लगा कि हम लोग ठेकेदारी में काम कर रहे हैं। सिंथेटिक ह्यूमन करके कोई कंपनी है, ना उसका कोई आदमी है, ना उसकी कोई पूंछ है, ना उसका कोई कान है। ये है कहाँ? ऐसा धोखाधड़ी मेरे साथ क्यों किया गया और क्यों कर रहे हैं ये लोग?
कितने साल से बोनस नहीं दिया गया?
ये बोनस नहीं दिया गया ग्यारह वर्षों से।
ग्यारह वर्षों से।
जी सर, तीन सौ बीस।
कितने रुपए रोज पे काम कर रहे हैं आप?
तो सुना आपने दोस्तों किस तरीके से जो है वो मजदूर अपनी आपबीती बता रहा है कि किस तरीके से उसे पांच साल काम करते हुए हो गए हैं उस फैक्ट्री में, लेकिन उसके बावजूद भी जब उसने बोनस मांग लिया दिवाली पर तो उसको बाहर का रास्ता दिखा दिया और किस तरीके से एक झटके में फैक्ट्री मालिक ने डेढ़ सौ से दो सौ मजदूर को जो है बाहर निकाल दिया है। इसी के साथ एक बुजुर्ग की आप आप बीती सुनिए, एक बुजुर्ग की एक बुजुर्ग की बाइट सुनिए जिसमें वो किस तरीके से बता रहा है कि मुझे नौ साल हो गए हैं काम करते हुए, लेकिन जब हमने बोनस मांग लिया, हमने अपने पैसे मांग लिए, तो किस तरीके से जो है हमें बाहर का रास्ता दिखा दिया है। सुनिए।
शंकर जी कितने साल से आप यहाँ काम कर रहे हैं?
यहाँ कर रहे हैं कम से कम नौ साल से।
नौ साल से काम कर रहे हैं।
हाँ।
तो अब क्या दिक्कत आ गई फैक्ट्री में काम नहीं दिया?
अब यही काम का नाम प्रोडक्शन नहीं काम नहीं है। आप घर जाइए।
और अचानक ऐसा क्यों कह दिया गया? क्या मांग कर रहे थे आप?
हाँ, हम लोगों का नाम बोनस की मांग कर रहे थे।
उसके बाद ये बात कह दी गई।
हाँ ये बात क्या बोनस बराबर नहीं मिला।
कितने साल से बोनस नहीं मिली आपको? तो श्रमिक रजिस्ट्रेशन नहीं है।
कभी नहीं।
तो देखा दोस्तों आपने किस तरीके से जो है ना युवाओं को देखा गया, ना बुजुर्गों को देखा गया, किसी का भी लिहाज नहीं किया गया और नौ नौ साल दस दस साल से लोग जो है फैक्ट्री में काम कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद जो है उनको बोनस नहीं दिया गया। और जब उन्होंने बोनस मांग लिया खुद से तो उनको नौकरी से निकाल दिया गया। और जब पूछा गया फैक्ट्री मालिक से इस बारे में तो उन्होंने कहा कि काम ना होने की वजह से, प्रोडक्शन ना होने की वजह से जो है मैंने इन मजदूरों को बाहर का रास्ता दिखा दिया है, नौकरी से निकाल दिया है। इसी के साथ इस पूरी खबर को लेकर जनता में, जनसत्ता की खबर में क्या कुछ लिखा है ये आपको बताते हैं। जनसत्ता की खबर देखिए, लिखा है कानपुर में फैक्ट्री मजदूरों ने मांगा दिवाली बोनस, डेढ़ सौ मजदूरों को दिखाया गया बाहर का रास्ता, लोग बोले हमसे कहा घर जाओ। यानी कि किस तरीके से जो है लोग वहां पर सालों से काम कर रहे हैं, लेकिन उसका भी लिहाज नहीं किया गया और एक ही झटके में सिर्फ बोनस मांगने पर, दिवाली के मौके पर बोनस मांगने पर उन्हें जो है नौकरी से हाथ धोना पड़ गया। खबर देखिए, खबर में आगे लिखा है कानपुर में दिवाली बोनस मांगने पर 150 मजदूरों को नौकरी से बाहर निकालने का मामला सामने आया है। 10 साल से मजदूरों को बोनस नहीं दिया गया है। उनकी ये मांग मजदूरों को भारी पड़ गई और पच-, 150 मजदूरों को इसका खामियाजा भुगतना पड़ा। इस मामले को सुनकर हर कोई हैरान है कि बोनस मांगना क्या इतनी बड़ी गलती है।
कि उनको नौकरी से ही बाहर का रास्ता दिखा दिया गया। फैक्ट्री के इस एक्शन से मजदूरों में काफी रोष है। तो आपने सुना होगा कि किस तरीके से मजदूर जो है ये भी बता रहे हैं कि हमें 10-10 साल 5-5 सालों से जो है बोनस ही नहीं दिया गया है और अब जब हमने खुद से बोनस मांग लिया है तो हमें जो है नौकरी से ही बाहर निकाल दिया गया। इसी के साथ खबर में आगे लिखा है, मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ये मजदूर काफी सालों से फैक्ट्री में काम कर रहे थे। ये मामला जैनपुर का है, जहां त्रिबाला नाम की एक फैक्ट्री में डेढ़ सौ, डेढ़ सौ मजदूरों को यह कहकर बाहर निकाल दिया गया कि उनके पास कोई काम नहीं है। हालांकि मजदूरों का कहना है कि उन्हें कई सालों से बोनस नहीं दिया गया है और जब उन्होंने इसकी मांग की तो पांच से दस लोगों को अंदर ले लिया गया और सैकड़ों लोगों को बाहर का रास्ता जो है दिखा दिया गया। यानी कि पांच दस लोगों को जो है फैक्ट्री में काम करने के लिए अंदर रख लिया गया है और बाकी सारे, बाकी सारे जो है डेढ़ सौ से दो सौ लोग यहाँ पर बताए जा रहे हैं, उनको जो है फैक्ट्री का बाहर का रास्ता दिखा दिया गया और नौकरी से निकाल दिया गया। इसी के साथ इस खबर में भी लिखा है कि एक मजदूर ने बताया कि वो पांच साल से इस फैक्ट्री में काम कर रहे हैं, जिनकी हमने आपको बाइट सुनाई। इसमें कहा गया है कि उन्होंने कहा कि फैक्ट्री के आलोक झांझरिया और आर्यन तिवारी ने डिप्टी कमिश्नर के सामने बोनस देने का वादा किया था। इतना ही नहीं, ये भी कहा गया था कि किसी को नहीं निकाला जाएगा और 20 तारीख तक बोनस दिया जाएगा। आगे वो बताते हैं कि इन्होंने जो है धोखाधड़ी की है और फिर उसके बाद 15 लोगों को ही अंदर रख लिया है काम करने के लिए और बाकी लोगों को जो है बाहर निकाल दिया गया है। इसी के साथ मजदूरों ने यह भी आरोप लगाया है कि जनवरी में धोखे से उन्हें ठेकेदारी, ठेकेदारी में डाल दिया और 4 से 5 महीने बाद उन्हें पता चला कि वो ठेकेदारी में काम कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि 11 सालों से मजदूरों को बोनस नहीं दिया गया है। मजदूर 320 रुपये प्रतिदिन के हिसाब से काम करते हैं। तो दिन के प्रतिदिन के हिसाब प्रतिदिन का जो हिसाब बैठता है वो 320 रुपया है और उसके बावजूद जो है फैक्ट्री मालिक बोनस नहीं दे रहे। तकरीबन 10-10, 11-11 सालों से जो है लोगों को बोनस नहीं मिला है और जो लोग काम कर रहे हैं वो उन्हें भी जो है 6-7 महीने नहीं हुए हैं। एक बड़ा अच्छा खासा जो वक्त है उन्होंने फैक्ट्री में बिताया है और किस तरीके से जो है वहां पर काम किया है। इसी के साथ इस खबर में आगे लिखा है, भारतीय किसान यूनियन के नेता देवेंद्र प्रताप सिंह ने बताया कि मजदूरों के मुद्दे पर उन्होंने फैक्ट्री के मालिक से बात की। उन्होंने बताया कि फैक्ट्री की तरफ से उन्हें समझाया गया है कि ये धोखाधड़ी नहीं है और स्टॉक नहीं है, इसलिए लेबर काम नहीं करेगी, लेकिन दूसरे मजदूरों को रख लिया गया है और अंदर काम चल रहा है। तो जब मालिकों से बात की जा रही है, मालिकों से पूछा जा रहा है कि आपने इतने लोगों को एक झटके में कैसे बाहर निकाल दिया, आपने सिर्फ बोनस मांगने के लिए, बोनस मांगने की वजह से इन सबको बाहर निकाल दिया, तो फैक्ट्री के मालिक, मालिकों की तरफ से ये कहा जा रहा है कि लेबर जो है उनके पास काम नहीं है और हमारे पास प्रोडक्शन नहीं है, इसलिए जो है हम इतने लेबर से काम नहीं करवा सकते। बल्कि लोगों का कहना है कि अंदर जो है वो लगातार काम चल रहा है और 15-20 लोग जो हैं वो अंदर काम कर रहे हैं। इसी के साथ एक और बाइट आप सुनिए जिसमें किस तरीके से वो शख्स बता रहा है कि हम लगातार यहाँ पर इतने साल से काम कर रहे हैं, लेकिन जो है यहाँ पर हमें बोनस नहीं दिया गया है और किस तरीके से जो है हमारे साथ झूठे वादे और दावे किए गए हैं। सुनिए।
दो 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 महीने से काम कर रहे हैं।
दो महीने से। तो आपको भी बाहर कर दिया?
हाँ। आपको बात हम सब बाहर इसलिए कर दिया ये पुराने पुराने वर्कर थे जो जो मतलब मांग की थी दिन में से शिफ्ट थी मांग हो गई कि हम बोनस के लिए मतलब कहाँ गए यहाँ मांगा होगा उनसे।
क्यों क्यों बाहर क्यों कर दिया? हाँ। हाँ। तो आप भी उन्हीं के साथ थे कि बोनस मिलना चाहिए, इसलिए आपको भी बाहर कर दिया।
हाँ बोनस मिलना चाहिए हम नहीं बाहर का हम लोग बाहर हो गए कि मतलब कि देंगे जब साइन कराया कि तुम्हें बोनस दिया जाएगा बीस तारीख को और जितने आदमी बाहर हैं वो लिए जाएंगे काम करने के लिए।
हाँ। हाँ। हम्म। हम्म।
वो साइन कर दिया अब वो आदमी ले नहीं रहे।
तो क्या प्रक्रिया है, कितने लोग अंदर काम कर रहे होंगे?
अंदर वो हमारे पुराने आदमी बोल बीस पच्चीस लोग होंगे।
बीस पच्चीस लोग को लिया है खाली, दो सौ और बाहर।
हाँ बाकी दो सौ बाहर हैं।
तो सुना आपने दोस्तों कि किस तरीके से जो है आ, आप अगर बोनस मांग रहे हैं तो आपको नौकरी से ही बाहर निकाल दिया गया है। हालांकि दिवाली के मौके पर जो है, दिवाली सबसे बड़ा त्योहार है और दिवाली के मौके पर जो है कई कंपनियां अपने एम्प्लॉय, अपने वर्कर्स को महंगे महंगे गिफ्ट देती हैं और बोनस देती हैं और किस तरीके से जो है किस तरीके की चीज़ें जो है उनको गिफ्ट की जाती है। लेकिन यहाँ पर दस दस ग्यारह ग्यारह सालों से जो है मजदूरों को बोनस ही नहीं दिया गया है और इसके साथ ही उनके साथ कई तरह की धोखाधड़ी भी जो है की गई है। जिस तरीके से मजदूर बता रहे हैं कि हमारे साथ धोखाधड़ी की गई है और हमें जो है दस ग्यारह सालों से बोनस नहीं दिया गया है और अब जब हमने बोनस खुद से मांग लिया है तो हमें जो है वो नौकरी, हमें जो है नौकरी से निकाल दिया है। अब आप खुद सोचिए कि किस तरीके से जो है अगर आप बोनस मांगेंगे तो आपको जो है नौकरी से ही हाथ धोना पड़ सकता है। आप इस खबर को लेकर अपनी क्या राय रखते हैं हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। इसके साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को जरूर प्रेस कर लें ताकि जैसे ही कोई खबर, कोई वीडियो हम डालें उसका नोटिफिकेशन आप तक सीधा पहुंच सके।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं।